टॉप फोर बेश्ट ओपो स्मार्टफोन अंडर 20,000 रूपीज तो दोस्तो जो ओपो स्मार्टफोन ब्रेंड है ना उसने अपने आपको इस तरह से स्टाइबलिस किया हुआ है कि वो बैतरीन कैमरी के क्यालिटी और अपने डिजाइन के लिए जाना जाता है और कैमरे में हमेसा नए-नए इनोवेशन्स लाता रहता है तो अगर आपको भी इस बजट रेंज में एक बड़िया सा ओपो का स्मार्टफोन बाय करना है और काफी लोग ऐसे भी हैं जो कि पार्टिकुलर किसी ब्रेंड का ही स्मार्टफोन बाय करना चाहते हैं तो इसी तरह अगर आप भी ओपो का ही कोई स्मार्टफोन बाय करना चाहते हैं और आपको बजट जो है 20,000 रुपीज के तकरीबन है तो आज की इस वीडियो को प्रॉपर लाश्ट तक देखिएगा विगाज की इस वीडियो हमने गिने चुने चार बेस्ट ओपो के स्मार्टफोन को सलेक करा है जो की आपको 20,000 रुपीज की बजट प्राइसेंग में कापी पढ़िया स्पैसिफिकेशन के साथ देखने को मिल जाते हैं और आप इन में से किसी भी स्मार्टफोन की तरप जा सकते हैं फर्स्ट नमर वाले स्मार्टफोन की बारे में तो वो हमने रखा है ओपो की दरप से आने वाला अप 23 5G स्मार्टफोन जो की आपको आराम से 20,000 रुपीज की बजट प्राइसेंग में देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको पर्फॉर्मेंस के लिए कॉलकाम स्टनापडगन 695 का एक 2.2 गिगेज़ पक लॉग ओक्टाकोर 5G प्रोसेसर मिल जाता है यहाँ पर आपको 8GB RAM सपूर्ट के साथ 256GB की इन बिल्ट मेमरी देखने को मिल जाती है तो पर्फॉर्मेंस के मामले में यह काफी decent पर्फॉर्मेंस आपको यह निकाल गर देगा विगोड आपको यहाँ पर प्रोसेसर बड़ी है देखने को मिल जाता है इसके बाद अगर हुआ पर बात करें इस smartphone के battery specifications के बारे में तो यहाँ पर आपको 5000MH की काफी बड़ी battery के साथ 67W की super woke fast charging का support भी देखने को मिल जाता है बैटरी performance भी काफी बड़ी है इसके अलावा अगर बात कर लें इस smartphone के display specifications के बारे में तो यहाँ पर आपको display के तोर पस 6.72 inches की एक IPL LCD panel देखने को मिल जाती है जो की 1018 to 2400 pixels की है और यह जो display panel है वो 411 ppi pixel density पे work करती है इसके अलावा आपको 120H का refresh rate support भी देखने को मिल जाता है और panda glass की production भी मिल जाती है और यह जो smartphone है वो out of the works Android 13 पर work करता है विकाज अभी recently ही है इस smartphone OPPO की तरफ से launch किया गया है इसके बाद अगर बात करें इस smartphone के photography features के बारे में यहाँ पर आपको photography के तोर पर 64, plus 2, plus 2 megapixel का एक triple rear camera support मिल जाता है यहाँ पर आप अपनी वीडियो को maximum 1080p में 30fps पर full HD में record कर पाएंगे और वहीं आपको सामरी के तरफ भी 32 megapixel का एक front camera देखने को मिल जाता है So as per my opinion यह जो smartphone है 20,000 रुपीज को budget price हैं में OPPO की तरफ से आने वाला सबसे बड़ी है smartphone है तो आप इस smartphone को consider कर सकते है अगर आपका budget 20,000 रुपीज है इसके बाद अब बढ़ते हमाई list के second number वाले smartphone की तरफ और second number पे हमने रखा है OPPO की तरफ से आने वाला A79 5G smartphone और यह smartphone भी आपको 19,000 रुपीज की budget price हैं में easily देखने को मिल जाएगा तो आप इस smartphone के साथ भी जा सकते हैं इसके भी specifications काफी ला जवाब है और यह भी एक 5G device ही है तो अगर डीटेल से बात करें हम इस smartphone के specifications के बारे में तो यहाँ पर आपको performance के लिए mid-rate ग्राइमिस्ट्री 6020 का एक 2.2 गीज़ पे clocked octa-core 5G processor मिल जाता है यहाँ पर आपको 8GB RAM support के साथ 128GB की inbuilt memory देखने को मिल जाती है और इसके अलावा भी आपको battery के तौर पर भी 5000MH की एक बड़ी battery के साथ 33W का fast charging support देखने को मिल जाता है तो आपको smartphone जो है लगबग 1 गंटे में 0-100% full charge हो जाएगा इसके अलावा यह जो smartphone है वो out of box android 13 पर work करता है और यह भी अवी recently ही launch करा गया है और वही पर बात करें इस smartphone के display specifications के बारे में तो यहाँ पर आपको display के तौर पस 6.72 इंचेस की एक LCD पैनल देखने को मिल जाती है जो की 1080 to 2400 pixels की है और यह जो display पैनल है वो 1392 PPI pixel lens टी पर work करती है यहाँ पर भी dual-ear camera support मिल जाता है और आप यहाँ से maximum 1080p में अपने वीडियो उसको 30 FPS पर Full HD में record कर पाएंगे और इसके अलावा भी आपको सामने की तरफ भी Samsung ISO JN1 का 8MP का एक काफी वड़ी है sensor देखने को मिल जाता है तो यह रहे overall कुछ इस smartphone के specifications and features इसके बाद आप बढ़ते हमाई list के next smartphone की तरफ और next number पे हमने रखा है OPPO की तरफ से आने वाला OPPO F21S Pro smartphone और इस smartphone को हमने third number पे इसलिए रखा है क्योंकि एक 4G device है जोकि आपको under 20,000 रुपीज देखने को मिल जाता है पर अगर आपको 4G variant चाहिए तो आप इस smartphone को consider कर सकते हैं तो अगर बात करें इस smartphone की pricing की तो यहाँ पर आपको यह smartphone 17-18,000 रुपीज की pricing में देखती को मिल जाएगा और अगर बात करें वही पे इस smartphone के specifications के बारे में तो यहाँ पर आपको performance के लिए Qualcomm Snapdragon 680 का यहाँ पर आपको 8GB RAM सपोर्ट के साथ 128GB की inbuilt memory भी देखने को मिल जाती है इसके अलाव आपको अगर बात करें इस smartphone के battery specifications के बारे में तो यहाँ पर आपको battery के तौर पर 4500MH की एक बड़िया battery मिल जाती है चो कि 33W की fast charging को सपोर्ट करती है इसके अलाव आपको display के तौर पर भी 6.43 inches की एक AMOLED screen देखने को मिल जाती है चो कि 1080 to 2400 pixels की है और यह जो display panel है वो 409ppi pixel density पर वर्क करती है और यहाँ पर आपको AMOLED screen देखने को मिलती है जब भी आप इसमें कोई content consume करोगे तब आपको experience काफी बढ़ी है रहेगा इसके अलावा भी आपको यहाँ पर Corning Gorilla Glass की protection मिल जाती है और 90H का refresh rate support भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो overall display performance आपको यहाँ पर काफी तगड़ी देखने को मिल जाती है इसके बाद at the end अगर वहीं पर बात करें इस smartphone के photography features के बारे में तो यहाँ पर आपको 64, plus 2, plus 2 megapixel का एक काफी बढ़ी है triple year camera setup मिल जाता है और आप यहाँ से maximum 1080p में अपने videos को easily record कर पाएंगे और वहीं आपको इसके अलावा भी 32 megapixel का एक front camera भी देखने को मिल जाता है तो यह तो रहे हमाई list के third number वाले smartphone के specifications and features इसके बाद अब बढ़ते हमाई list के fourth and last smartphone की तरफ और fourth number पे हमने रखा है OPPO के तरफ से आने वाला OPPO F21 Pro 4G smartphone और इसका भी एक 5G variant आपको देखने को मिलता है जो कि 24,000 रुपीज की pricing में देखने को मिलता है तो आप उस smartphone की तरफ भी जा सकते हैं बात कर अगर 4G variant smartphone के specifications के बारे में तो यह जो smartphone है यह आउट ओड़ बॉक्स Android 12 वर वर्क करता है यहाँ पर आपको performance के लिए Qualcomm Snapdragon 680 का एक 2.4 GHz पर clocked octa-core 4G processor मिल जाता है जहाँ पर आपको 8GB RAM support के साथ 128GB की inbuilt memory भी देखने को मिल जाएगी इसके अलावा आपको यहाँ पर बैटरी के तोर पर भी 4500 mAh की बैटरी मिल जाती है जो कि 33W की fast charging को support करती है इसके साथ साथ आपको display के तोर पर भी 6.5 इंचेस की एक AMOLED स्क्रीन देखने को मिल जाती है और यह भी 1080 to 2400 pixels की है जो कि 409 PPI pixel lens टी पे वर्क करती है इसके अलावा आपको Corning Gorilla Glass Pipe की protection मिल जाएगी 90H का refresh rate support देखने को मिल जाएगा तो overall display performance आपको यहाँ पर भी बढ़ी है देखने को मिल जाती है इसके अलावा अगर बात करें इस smartphone के photography features के बारे में तो यहाँ पर आपको 64, plus 2, plus 2 megapixel का एक काफी बढ़ी है triple layer camera support मिल जाता है और आप यहाँ से maximum 1080p में अपनी वीडियो उसको full HD में easily record कर पाएगे और इसके अलावा भी आपको 32 megapixel का एक front camera मिल जाता है तो यह रहाँ my list के fourth number वाली smartphone के specifications and features और यह रहाँ top 4 OPPO smartphones जो कि आपको 20,000 लुपीज की budget prices में देखने को मिल जाते हैं और इन चारों में से 2 5G phone है और 2 4G phone है जिस भी smartphone की तरफ आप जाना चाहते हैं आप जा सकते हैं मैं तो recommend करूँगा कि आप 5G smartphone ही buy करिए विकोज अभी के time 5G all over India में लगबग आ चुका है तो आप 5G smartphone buy करेंगे तो आपको जल्दी smartphone change नहीं करना पड़ेगा So that's it for today's guys I hope कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद काफी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफे अधा informative रही होगी तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को simply कर दीजएगा like और channel कर दीजएगा subscribe तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगरे और नाइट टेस्टिंग वीडियो में तो तब तक के लिए रादे रादे